Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं Tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने liberalisation के टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और जो कि हमने गाइस नेक्स्ट मतलब नेक्स्ट नहीं लास्ट वीडियोस में देखा था कि किस तरीके से जब न्यू economic policy आई थी तो liberalisation में गवर्नमेंट ने कौन-कौन से सेक्टर थे जिनमें चेंजेस करे थे। तो जैसे हमने इंडस्ट्रियल देखा, टैक्स देखा, इसी तरीके से गाइस foreign exchange reform भी किया गया था, यानी कि न्यू economic policy में गवर्नमेंट ने फॉरेन एक्सचेंज को लेकर भी रिफॉर्म्स करे थे, चेंजेस लेके आए थे। फॉरेन एक्सचेंज क्या होता है गाइस, जब हम अपने रुपए देते हैं फॉरेन एक डॉलर को लेने के लिए या कोई भी करेंसी को लेने के लिए तो उसे फॉरेन एक्सचेंज कहा जाता है। सो गाइस फॉरेन एक्सचेंज में क्या करा था इन लोगों ने, तो सबसे पहला जो चेंज किया था ना गाइस, डीवैल्यूएशन ऑफ रुपीज, यानी कि हमारे रुपए की कीमत को घटा दिया गया था, जो सुन के मुझे बहुत बुरा लगा। यानी कि आपको पता है कि एक टाइम था जब हम लोगों को एक रुपए एक डॉलर के बराबर हुआ करता था। लाइक ये भी एक टाइम था जब हमारा एक रुपए एक डॉलर के बराबर होता था, जो कि एक मतलब इस समय पर हम सिर्फ इमेजिन कर सकते हैं सिचुएशन को, बट ऐसा भी टाइम था। अब गवर्नमेंट ने हमारी करेंसी को डी वैल्यू कर दिया। डी वैल्यू का मतलब क्या होता है, लाइक आज की डेट में मुझे 72 रुपीज देने पड़ते हैं एक डॉलर लेने के लिए। डी वैल्यू का मतलब हुआ 75 रुपीज देने पड़ेंगे एक डॉलर लेने के लिए। So that is called devaluation, यानी कि अपनी करेंसी वैल्यू को डाउन कर देना और हमें अब अपनी करेंसी ज़्यादा देनी पड़ेगी बाहर की करेंसी लेने के लिए। So reduction in the value of domestic currency by the government, so इसे डीवैल्यूएशन कहा जाता है। सो गवर्नमेंट ने हमारी करेंसी को डीवैल्यू किया था। ऐसा क्यों किया था? ताकि बाहर के लोग अगर 10 डॉलर, 100 डॉलर, 50, हज़ार जितने भी डॉलर लेके आए तो वो इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा ला सके। तो ये इसलिए करा गया था ताकि इंडिया में पैसा आ सके, फॉरेन एक्सचेंज आ सके और दूसरा चीज़ इंडिया में इन्वेस्टमेंट हो सके। तो उन्होंने हमारी करेंसी को क्या कर दिया था, हमारी करेंसी की वैल्यू को डाउन कर दिया था। एप्रिसिएशन किसे कहते हैं गाइस, जब हम अपनी करेंसी की वैल्यू हमारी इंक्रीज हो जाती है तो हम उसे एप्रिसिएशन कहते हैं। लाइक अगर आज के डेट में मुझे बहत्तर रुपये देने पड़ते हैं एक डॉलर के लिए, कल को अगर मुझे साठ रुपये देने पड़ेंगे एक डॉलर के लिए तो उसे हम बोलेंगे एप्रिसिएशन, ठीक है। सो उस समय क्या करा गवर्नमेंट ने 1991 में जब न्यू economic policy आई, डीवैल्यूएशन, हमारी करेंसी की वैल्यू को डाउन किया। सेकेंड चीज, market determination of foreign exchange, यानी कि गवर्नमेंट ने मार्केट के ऊपर छोड़ दिया कि जो भी आपको रेट डिसाइड करने हैं मार्केट डिसाइड करेगी, जो भी डॉलर का रुपए के हिसाब से जो भी रेट होगा या अदर करेंसी के हिसाब से जो भी हमें जितने भी रुपए देने हैं that is decided by the market. Market forces पर, डिमांड एंड सप्लाई पर छोड़ दिया गया। तो ये चेंजेस तो गाइस फॉरेन एक्सचेंज को लेकर करे थे। इसके बाद जो चेंजेस करे वो करे ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट पॉलिसी को लेकर।
यानी कि एक टॉपिक हमने फॉरेन एक्सचेंज को लेकर पढ़ा, अब हम जो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे गाइस वो ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट पॉलिसी को लेकर, यानी कि ट्रेड को, इन्वेस्टमेंट को बाहर की यहाँ हो सके उसको करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, removal of quantitative restriction on import and export. Government ने एक टाइम था जब इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट पर क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शन लगा दिया था कि भाई 100 टन से ज़्यादा तो आप मंगा ही नहीं सकते। सो ये क्वांटिटी, क्वांटिटी वाइज आपको रोक दिया गया कि इससे ज़्यादा सामान तो आप मंगा ही नहीं सकते। अब गवर्नमेंट ने उन सारे रिस्ट्रिक्शंस को, चाहे वो इंपोर्ट करने पर हो, चाहे वो बाहर देश में सामान भेजना एक्सपोर्ट करने पर हो, उसको हटा दिया। इसके अलावा गवर्नमेंट ने रिमूवल किया एक्सपोर्ट ड्यूटी, यानी कि जब हम बाहर हमें सामान बेचना है यार, उस पर भी टैक्स लगते थे, एक्सपोर्ट ड्यूटी कहते हैं उसे, वो भी गवर्नमेंट ने हटाया कि भाई अगर हमारा देश का बंदा व्यापार करना चाह रहा है बाहर तो करने दो, क्यों इतना टैक्स लगा रखा है यार। तो removal of export duty. Then reduction in import duty. Import यानी कि बाहर से जब हम मंगाते हैं सामान उसे इंपोर्ट कहते हैं। तो गाइज उसमें रिडक्शन करा था, हटाया नहीं था, कम किया था। क्यों? क्योंकि हम ज़्यादा ना मंगाने लग जाए बाहर से, क्योंकि हम लोग जितना ज़्यादा बाहर से मंगाएंगे उतना ज़्यादा हमारी करेंसी जो है वो बाहर जाएगी, हमारी इन्वेस्टमेंट जो है वो बाहर जाएगी। तो हमने यहाँ पर रिडक्शन करी थी कि हमारा इंपोर्ट कम ही रहे, एक्सपोर्ट बढ़े हमारा। इसके अलावा हमने रिलैक्सेशन करा किस चीज़ में, लाइसेंसिंग सिस्टम, यानी कि उस समय पर गाइस इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट करने के प्रोसीजर भी काफ़ी बड़ा होता था, काफ़ी लाइसेंस का सिस्टम होता था इसमें, इधर से साइन कराओ, उधर से लाइसेंस लेना, ये करना है, क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शन, ड्यूटी, टैक्सेस, बहुत सारी चीज़ें थी। तो गवर्नमेंट ने उन सारी चीज़ों में रिलैक्सेशन दिया, यानी कि लाइसेंस को, सिस्टम को उन्होंने सिंप्लीफाई और ईजी कर दिया था। ये सारी चीज़ें गाइस उन्होंने liberalisation में करी। क्यों करी? ताकि बाहर के लोग इधर आकर इन्वेस्टमेंट कर सकें और यहाँ के लोग अगर बाहर जाकर कोई भी ट्रेड करना चाहते हैं तो वो कर सकें। इसलिए गाइस ये सारे चेंजेस करे गए थे। आई होप आप लोगों को समझ आए होंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में गाइस हम लोग Privatisation स्टार्ट करेंगे। आई और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मेरे से इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabita massey पूछ सकते हो या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। Thank you.